नमस्कार, आप सभी का स्वागत है study with J R YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम कक्षा 9 से 12 की हिंदी व्याकरण की किताब का पार्ट चार पढ़ेंगे और पार्ट चार का ये भाग नंबर पाँच है। इससे पहले इस चैप्टर के चार पार्ट्स, चार भाग अपलोड हो चुके हैं। यदि आपने वीडियोस नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से देख लीजिएगा। तो आज हम पढ़ रहे हैं पार्ट चार का टॉपिक अविकारी शब्द। ठीक है, तो इससे पहले देखिए, जो जब ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो उसमें हमने शब्दों के बारे में पढ़ा था। प्रयोग अथवा रूपों परिवर्तन जो होते हैं उसकी दृष्टि से शब्द के हमने पढ़े थे दो भेद। शब्द के दो भेद पढ़े थे, कौन-कौन से? एक तो होते हैं विकारी शब्द और एक होते हैं अविकारी शब्द। ठीक है, एक तो विकारी और एक अविकारी शब्द, ये दो हमने भेद देखे थे। विकारी शब्द के अंतर्गत सबसे पहले हमने संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ये सारे टॉपिक्स देखे थे विकारी शब्द के अंतर्गत। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं अविकारी शब्द। अब देखिए, अविकारी शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिनके स्वरूप में लिंग, वचन, काल आदि के प्रभाव से कोई विकार नहीं होता, अर्थात कोई परिवर्तन नहीं होता, अविकारी शब्द कहलाते हैं। कैसे शब्द? इसकी देखिए परिभाषा क्या हो जाएगी। अविकारी शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिनके स्वरूप में लिंग, वचन, काल आदि के प्रभाव से कोई विकार नहीं होता है। विकार नहीं होता अर्थात कोई परिवर्तन नहीं होता, अविकारी शब्द कहलाते हैं। अविकारी को ही अव्यय भी कहते हैं। आपने नाम सुना होगा अव्यय शब्द। तो ये अव्यय क्या है? अविकारी जो होते हैं ना, उन्हीं को कहते हैं अव्यय शब्द। अव्यय का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? देखिए, अव्यय का होता है अ, अ का अर्थ क्या होगा? नहीं। अ का अर्थ यहाँ पे है नहीं, और दूसरा शब्द अ के बाद दिया गया है व्यय। व्यय क्या है? व्यय यानी खर्च या परिवर्तन, अर्थात किसी भी परिस्थिति में जिन शब्दों में विकार नहीं होता, परिवर्तन नहीं होता, वे अविकारी या अव्यय शब्द कहलाते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, धीरे, तेज, कब और आदि। ये सब क्या हैं? अविकारी शब्द हैं। इसके बाद देखिए अविकारी या अव्यय के भेद कितने भेद हैं? देखिए इसके चार भेद यहाँ दिखाए गए हैं। पहला है क्रिया विशेषण, दूसरा है समुच्चय बोधक, तीसरा है संबंध बोधक और चौथा है विस्मयादि बोधक। और इनके भी देखिए जो क्रिया विशेषण है इसके भी चार प्रकार बताए गए हैं, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। इसके अलावा समुच्चयवाचक के भी देखिए, समुच्चय बोधक जो है इसके भी दो भेद दिखाए गए हैं यहाँ पे, समानाधिकरण और व्यधिकरण, ये दिए गए हैं। ठीक है, तो अब इनको डिटेल्स में देखेंगे। सबसे पहला टॉपिक है क्रिया विशेषण किसे कहते हैं? क्रिया विशेषण ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया की विशेषता बतलाते हैं। इसके नाम से ही देखिए पहचान में आ रहा है क्रिया विशेषण, यानी कि ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया की विशेषता बतलाते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। भेद यहाँ, वहाँ, जल्दी, बहुत आदि, ये क्या हैं? सब क्रिया विशेषण शब्द हैं। क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। कौन कौन से देखिए, सबसे पहला है कालवाचक। कालवाचक किसे कहते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया के होने का समय व्यक्त करते हैं। ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया के होने का समय व्यक्त करते हैं उन्हें कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल देखिए, आज मेरी परीक्षा है, तुम दिल्ली कब जाओगे। इन वाक्यों में देखिए आज एवं कब क्या है? कालवाचक क्रिया के उदाहरण हैं। अन्य उदाहरण जैसे कल, जब, प्रतिदिन, प्राय, अभी अभी, लगातार, अब, तब, पहले, बाद में, तुरंत, प्रातः आदि, ये सब क्या हैं? ये सब कालवाचक क्रिया विशेषण हैं। इसके बाद देखिए दूसरा है यहाँ पे स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक क्रिया विशेषण किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय शब्द जिनसे क्रिया के घटित होने के स्थान का ज्ञान प्राप्त होता है उन्हें स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे यहाँ, वहाँ, वहीं, कहीं, ऊपर, नीचे, बाएं, पास, दूर, अंदर, बाहर, सामने, निकट आदि, ये सब क्या हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। इसके बाद देखिए तीसरा प्रकार है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया की विधि या रीति को व्यक्त करें। जो किसको व्यक्त करें? क्रिया की विधि या क्रिया की रीति को व्यक्त करें, रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इनसे क्रिया के निश्चय, अनिश्चय, स्वीकार, कारण, निषेध आदि अर्थ प्रकट होते हैं। जैसे तुम बहुत धीरे धीरे चलते हो, जरा तेज कदम चलाओ, झटपट पहुंचना है। इसमें देखिए धीरे धीरे, झटपट, तेज, ये क्या है? ये रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। चौथा है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय शब्द जो क्रिया की अधिकता, न्यूनता आदि परिमाण का बोध कराते हों उन्हें परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे कितने रुपए लगेंगे, वह उतना ही भार उठा पाएगा, जितना चाहे चाहो ले लो। इन वाक्यों में कितने, उतना, जितना, ये शब्द क्या हैं? ये शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण हैं।
इसके बाद देखिए दूसरा टॉपिक है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक अविकारी शब्द में दूसरा है समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक किसे कहते हैं? ऐसे अव्यय शब्द जो एक शब्द को दूसरे शब्द से, एक वाक्य को दूसरे वाक्य से अथवा एक वाक्यांश को दूसरे वाक्यांश से जोड़ते हैं, उन्हें क्या कहेंगे? उन्हें कहेंगे समुच्चय बोधक विशेषण। समुच्चय बोधक विशेषण दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य तो करते ही हैं, साथ ही विकल्प बताने, परिणाम, अर्थ या कारण बताने एवं विभेद बताने का कार्य भी करते हैं। समुच्चय बोधक के दो भेद हैं। देखिए कौन कौन से दो भेद हैं, समानाधिकरण समुच्चय बोधक और व्यधिकरण समुच्चय बोधक। सबसे पहले देखिए समानाधिकरण समुच्चय बोधक किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय जिनके द्वारा मुख्य वाक्य जोड़े जाते हैं, जो इस प्रकार हैं। संयोजक अव्यय जैसे और, तथा, एवं आदि, ये जोड़ते हैं ना हम, जैसे दो शब्दों के बीच में और, तथा ये लगाते हैं एवं, तो ये क्या है? संयोजक अव्यय हैं। एक होते हैं विभाजक अव्यय, या, अथवा, कोई एक, की, चाहे, नहीं तो, ना, ये आते हैं शब्द में, ये कहलाते हैं विभाजक अव्यय। एक होते हैं विरोध प्रदर्शन, पर, परंतु, किंतु, लेकिन, मगर, बल्कि, वरन, ये क्या हैं? ये विरोध प्रदर्शन प्रकट करते हैं। इसके बाद देखिए परिणाम दर्शक, अतः, अतएव, सो, फलतः आदि, ये क्या है? परिणाम दर्शक। इसके बाद देखिए दूसरा है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। व्यधिकरण समुच्चय बोधक में आएगा ऐसे अव्यय जो एक मुख्य वाक्य में एक या एक से अधिक आश्रित वाक्य जोड़ते हैं, वो कहलाते हैं व्यधिकरण समुच्चय बोधक। जैसे देखिए कारण वाचक, क्योंकि, इसलिए, के कारण, चूंकि, ये क्या है? कारणवाचक। उद्देश्यवाचक, जो कि, ताकि आदि। संकेतवाचक, यदि, तो, यद्यपि, तथापि, जब तब आदि। स्वरूपवाचक, की, जो, अर्थात, मानो, ये क्या है? स्वरूपवाचक। इसके बाद देखिए तीसरा यहाँ पे संबंध बोधक। संबंध बोधक किसे कहेंगे? ऐसे अव्यय जो संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होकर वाक्यगत दूसरे शब्दों से उसकी, उसका संबंध बताते हैं, वे क्या कहलाते हैं? संबंध बोधक विशेषण कहलाते हैं। जैसे देखिए सीता की बहन गीता है, इसमें की संबंध सूचक अव्यय है, इन्हें परसर्गीय शब्द भी कहते हैं। इनके भेद इस प्रकार हैं। कालवाचक, कालवाचक में देखिए आगे, पीछे, पूर्व, पश्चात, उपरांत, ये क्या है? कालवाचक। स्थानवाचक, पास, पीछे, ऊपर, आगे, बाहर, भीतर, समीप, ये क्या होंगे? स्थानवाचक।
दिशावाचक। दिशावाचक में देखिए तरफ, ओर, पार, आसपास, ये सब क्या है? दिशावाचक। साधनवाचक। साधनवाचक में देखिए द्वारा, जरिए, मार्फत, हाथ, जवानी, ये क्या है? साधनवाचक। निमित्तवाचक। निमित्तवाचक में देखिए हेतु, हित, वास्ते, खातिर, फलस्वरूप, बदौलत, ये क्या है? निमित्तवाचक। इसके बाद देखिए विरोधवाचक। विरोधवाचक में उल्टे, विपरीत, खिलाफ, विरुद्ध, ये क्या है? विरोधवाचक। सादृश्यवाचक। सादृश्यवाचक समान, तुल्य, सम, भांति, जैसा, तरह, ये क्या है? सादृश्यवाचक। तुलनात्मक। तुलनात्मक देखिए अपेक्षा, सामने, बल्कि। विनिमयवाचक। विनिमयवाचक बदले, जगत, सिवा, अलावा, अतिरिक्त, ये क्या है? विनिमयवाचक। संग्रहवाचक तक, मात्र, पर्यंत, भर, ये क्या है? संग्रहवाचक। हेतुवाचक। हेतुवाचक में देखिए सिवा, लिए, कारण, वास्ते, ये सब आ जाएंगे हेतुवाचक में। इसके बाद है विस्मयादि बोधक अव्यय। विस्मयादि बोधक अव्यय ऐसे अव्यय जिनके द्वारा मनोभावों की अभिव्यक्ति होती है, जिनके द्वारा मनोभावों की अभिव्यक्ति होती है, मनोभावों के परिणाम स्वरूप इनका उच्चारण एक विशेष ध्वनि से होता है। अतः हर्ष, शोक, आश्चर्य, तिरस्कार आदि के भाव सूचित करने वाले अव्ययों को विस्मयादि बोधक कहते हैं। जैसे देखिए हाय, अच्छा, छी, वाह आदि। हर्ष सूचक अह, वाह, शाबाश, बहुत खूब। शोक सूचक जैसे आह, आहाय, ओह, उफ, राम राम आदि। भय सूचक शब्द जैसे अरे, अरे रे, बाप रे। आश्चर्य सूचक क्या, ए, है आदि। तिरस्कार सूचक छी, हट, धिक, ये तिरस्कार सूचक शब्दों के। स्वीकार सूचक जी, हाँ। अभिवादन सूचक। अभिवादन सूचक नमस्ते, प्रणाम, सलाम, बधाई। चेतावनी सूचक होशियार, खबरदार, सावधान। कृतज्ञता सूचक जैसे धन्यवाद, शुक्रिया, जिंदाबाद। तो ये हो गए विस्मयादि बोधक अव्यय। इसके साथ ही ये जो चैप्टर है पार्ट चार शब्द विचार, ये कंप्लीट हो गया है। अगले वीडियो में हम इसके अभ्यास प्रश्न करेंगे। और आज की वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।